दादी माँ के घरेलू नुस्खे और तालीस kitchen tips नंबर एक, अपने नमक का सेवन प्रतिदिन पाँच ग्राम तक कम करें, लगभग एक चम्मच के बराबर, नहीं तो उच्च रक्तचाप का खतरा होता है, जिससे हृदय रोग और स्ट्रोक का खतरा बढ़ जाता है। नंबर दो, दिमाग तेज करने के लिए दही खाएँ। दही में एमिनो एसिड होता है, जिससे तनाव दूर होता है और दिमाग की क्षमता बढ़ती है। नंबर तीन, बेकिंग सोडा में थोड़ा पानी मिलाकर कोहनियों और घुटनों पर लगाने से वहाँ का कालापन दूर हो जाता है। नंबर चार, चाय पीने के बाद तुरंत बाद पपीता नहीं खाना चाहिए। नंबर पाँच, जो औरतें लहसुन नहीं खाती है उन्हें जोड़ों के दर्द की ज़्यादा परेशानी होती है, इसलिए रोज़ तीन से चार लहसुन की कलियाँ को अपने खाने में ज़रूर शामिल करें। नंबर छः, गर्मियों के दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए, वरना आप खोखले हो जाओगे। नंबर सात, डेंगू से बचने के लिए पपीते के पत्ते का रस निकालकर दिन में दो बार लगभग दो से तीन चम्मच की मात्रा में लेने से डेंगू से बचाव किया जा सकता है। नंबर आठ, रोज़ाना सुबह के समय काले तिल चबाकर खाने से दांत और मसूड़े स्वस्थ रहते हैं। नंबर नौ, जो लोग कब्ज से पीड़ित हैं उन लोगों को शाम के समय पपीते का सेवन ज़रूर करना चाहिए। फाइबर युक्त पदार्थ का सेवन करने से भी कब्ज में राहत मिलती है। नंबर दस, दांतों को स्वस्थ एवं साफ रखने के लिए रात को सोने से पहले दांतों को साफ करना चाहिए। उसके बाद एक गिलास पानी पीकर ही सोना चाहिए। नंबर ग्यारह, प्रतिदिन योगा करना हमारे शरीर के लिए लाभप्रद होता है। यह हमें गंभीर बीमारियों से भी बचा सकता है। नंबर बारह, हमें खाना खाने के समय अधिक पानी नहीं पीना चाहिए। बीच में एक बार ही पानी पीना चाहिए। यदि हो सके तो खाना खाने के बाद आधे घंटे के बाद पानी पिए। नंबर तेरह, बहुत देर तक एक ही जगह पर एक ही अवस्था में नहीं बैठे रहना चाहिए। नंबर चौदह, पुदीने के पत्ते को स्किन पर मलने से स्किन नरम, मुलायम और चमकदार हो जाती है। नंबर पंद्रह, चीकू का सेवन ज़रूर करें। चीकू में लौह तत्व काफ़ी मात्रा में होता है, इसलिए चीकू को खाने से खून की कमी दूर होती है। नंबर सोलह, अगर कान दर्द हो तो प्याज पीसकर उसका रस कपड़े से छान लें, फिर उसे गर्म करके चार बूंद कान में डालने से कान का दर्द समाप्त हो जाता है। नंबर सत्रह, पेशाब में जलन होने पर इलायची को आंवला और शहद के साथ खाने से फ़ायदा होता है। नंबर अठारह, एक छोटा सा टुकड़ा अनार के छिलके का चबाने से पुरानी खांसी और एलर्जी दूर हो जाती है। नंबर उन्नीस, फ्रिज में रखे ठंडे पानी को पीने से बचना चाहिए। यह न केवल गले के लिए हानिकारक होता है, बल्कि हमारे शरीर को भी नुकसान पहुंचाता है। टिप्स नंबर बीस, खाने में पौष्टिक भोजन, दूध, दही, सलाद, फल, अनाज, हरी सब्जियां आदि का प्रयोग करना चाहिए। हमेशा सब्जियों को धोकर प्रयोग में लाना चाहिए। नंबर इक्कीस, संतरे, अंगूर, नींबू और अमरूद में विटामिन सी अच्छी मात्रा में पाई जाती है। इनका सेवन प्रतिदिन करना चाहिए। नंबर बाईस, अपने भोजन को पोषण से भरपूर बनाए रखने के लिए उसमें विटामिन, कैल्शियम, प्रोटीन, आयरन, खनिज लवण और एंटीऑक्सीडेंट की संतुलित मात्रा शामिल करनी चाहिए। इससे आप हमेशा स्वस्थ रहेंगे। नंबर तेईस, बूढ़े लोगों को एक्टिव रहना चाहिए। उन्हें मनोरंजक गतिविधियों में खुद को व्यस्त रखना चाहिए। नंबर चौबीस, हमें तांबे के बर्तन में पानी पीना चाहिए। तांबे में बैक्टीरिया नाशक गुण होते हैं जो संक्रमण होने से बचाते हैं। यह पानी लीवर के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहता है। नंबर पच्चीस, भूख से अधिक खाना, बिना भूख के खाना और असमय खाना स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक होता है। नंबर छब्बीस, जिस इंसान का बाल उड़ गया हो और वह गंजा हो गया है तो वह गंजापन दूर करने के लिए धनिया का रस लगाए, इससे उन्हें लाभ होगा। नंबर सत्ताईस, सप्ताह में एक बार नीम का काढ़ा पीने से पेट की सारी गंदगी साफ हो जाती है और शुगर, बीपी की समस्याएं भी दूर हो सकती है। नंबर अट्ठाईस, सोने से पहले इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स को दूर रखना चाहिए, क्योंकि यह हमारे दिमाग को नुकसान पहुंचाते हैं और सही से आराम नहीं करने देते हैं। इससे इलेक्ट्रॉनिक वेव्स निकलता है जो हमारे लिए खतरनाक होता है। यह मस्तिष्क और शरीर को कमज़ोर बना देती है। नंबर उनतीस, मानसिक एवं शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने के लिए हमें योगा करना चाहिए, सकारात्मक सोच रखना चाहिए और अपने काम एवं जीवन में संतुलन बना के रखना चाहिए। नंबर तीस, हिचकी नहीं रुक रही है तो थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहे, इससे आपकी हिचकी आनी रुक जाएगी। नंबर इकतीस, बरसात में बीमारी से बचने के लिए हल्के रंग के कपड़े पहने। हल्के रंग के कपड़े पर मच्छर कम पास आते हैं, जबकि गहरे रंग के कपड़ों पर वो आकर्षित ज़्यादा होते हैं। फुल आस्तीन के कपड़े पहनकर आप मलेरिया से बचे रह सकते हैं। नंबर बत्तीस, जिनका ब्लड प्रेशर कम हो जाता है वह रोज़ाना खजूर खाएं। इसके अलावा चुकंदर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
नंबर तैंतीस, पान के पत्तों को पानी में उबालकर पीने से छाती का जमा हुआ कफ दूर हो जाता है और खांसी में भी राहत मिलती है। नंबर चौंतीस, अगर आप अपनी त्वचा को चमकदार और खूबसूरत बनाए रखना चाहते हैं तो इसके लिए अखरोट का सेवन शुरू कर दें। अखरोट पोषक तत्वों से भरपूर होता है। अखरोट शरीर के लिए सबसे ज़रूरी ओमेगा थ्री फैट होता है। नंबर पैंतीस, पेशाब में अगर चीनी हो तो जामुन की गुठली सुखाकर महीन पीस ले और उसे महीन कपड़ों में छान ले। प्रतिदिन तीन बार एक चम्मच ताज़े जल के साथ लेने से पेशाब के साथ चीनी आनी बंद हो जाती है। इसके अतिरिक्त ताज़ा करेला का रस आधा गिलास नित्य पीने से भी लाभ होता है। नंबर छत्तीस, अगर आपकी आंखें कमज़ोर होने लगी है तो रोज़ाना सुबह आंखों में सुरमा लगाएं, इससे आपकी नज़र तेज हो जाएंगे। नंबर सैंतीस, पेट में कीड़े होने पर लस्सी में अजवाइन के चूर्ण मिलाकर पिए, इससे पेट के कीड़े मर जाएंगे। नंबर अड़तीस, फूल गोभी को पकाने पर उसका रंग चला जाता है। ऐसा ना हो कि इसके लिए फूल गोभी की सब्जी में एक चम्मच दूध या सिरका डाल दें। नंबर उनचालीस, बड़े बुजुर्गों के साथ समय व्यतीत करनी चाहिए, उनकी छोटी छोटी बातें भी बहुत ज्ञानपूर्ण होती है। नंबर चालीस, घर में सफाई, झाड़ू पोछा, जाला साफ इत्यादि करते रहना चाहिए। कूलर में या किसी भी गड्ढे में पानी अधिक समय तक नहीं भरे रहने देना चाहिए। इससे वहाँ पर मच्छर, कीड़े मकोड़े पनपते हैं जो हमारे लिए हानिकारक होते हैं। नंबर इकतालीस, एक अखरोट की गिरी पाँच ग्राम किशमिश के साथ प्रतिदिन सुबह एक बार बच्चे को दे। इससे बच्चों के बिस्तर पर पेशाब करने की आदत छूट जाएगी। नंबर बयालीस, भोजन के पहले टमाटर का सूप पीने से या टमाटर कच्चे खाने से भी वजन कम होता है। भोजन के साथ सलाद ज़रूर लें। नंबर तैंतालीस, अदरक और इलायची के छिलके को फेंके नहीं बल्कि पीसकर चाय में डाल दें, इससे चाय का स्वाद बढ़ेगा। नंबर चौवालीस, एक कप दूध में आधा चम्मच सौंफ डालकर उबालने से दूध हल्का और सुपाच्य बन जाता है। ऐसे दूध से पेट नहीं फूलता है। नंबर पैंतालीस, एक ताज़ा हरा आंवला रोज़ाना कुछ दिनों तक चबाकर खाने के लिए बच्चे को दें, इससे उनका तुतलापन और हकलापन बंद हो जाएगा। नंबर छियालीस, सब्जियों को खाना बनाने के बहुत पहले काटने से उनमें निहित विटामिन नष्ट हो जाते हैं। नंबर सैंतालीस, चावल को ज़्यादा समय तक पानी से ना धोएं, इसकी पौष्टिकता नष्ट हो जाती है। नंबर अड़तालीस, दांतों के दर्द से आप परेशान हैं तो सेंधा नमक में सरसों के तेल को अच्छी तरह मिला लें, इसके पेस्ट से सुबह शाम ब्रश करें। इस तरह से आपके दांत का दर्द धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। दोस्तों, मेरी टिप्स यहाँ पे ख़त्म हुई। मेरी टिप्स आपको कैसी लगती है ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। फिर हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखें, बहुत ख्याल रखें। धन्यवाद।